लेट्स स्टार्ट आवर क्लास, क्लास LKG, सब्जेक्ट एंग्लेश प्रीवियस लेक्चर में हमने आपको यूज आप आर्टिकिल ए की बारे में पढ़ा था हम लोगों नहीं पढ़ा था यूज आप आर्टिकिल ए आज हम लोग पढ़ेंगे चेप्टर नाइन यूज आप आर्टिकिल एन एन दव आर्टिकिल दव एन का यूज कहां पे होता है इसको आज हम लोग पढ़ेंगे और इसका यूज हम लोग कैसे करते हैं तो आएए देखते हैं वर्ड्स स्टार्टिंग विट वावेल्स जो वर्ड्स वावेल्स से स्टार्ट होते हैं जैसी कि A, E, I, O, U Must have and before them उसके पहले हम लोग क्या लगाते हैं? और अगर कोई वर्ड वावेल्स आउन से स्टार्ट होता है जैसे कि A, E, I, O, U तो उसके पहले हम लोग क्या लगाते हैं? N लगाते हैं, but some starting with U, EU and O having the pronunciation of any consonants have a before them example of unique, लेकिन अगर कोई word किसे start होता है, और EU या O से start होता है, लेकिन उसका pronunciation किसे होता है, किसी consonants letter से होता है, जैसे A, तो उसके पहले, किसी consonants letter से होता है, तो उसके पहले हमनों क्या लगाते हैं, A, A लगाते हैं, क्योंकि अभी आपने पढ़ा है यहाँ पर, कि जिसमें A, E, I, O, U होगा, वहाँ पर हमनों क्या लगाएंगे, N लगाएंगे, लेकिन, अगर कोई word है, जो EU से start है, जबकि EU हमारा क्या है, वावेल है, और E भी क्या है, EU वावेल है, ओ भी वावेल है, और इसका pronunciation कैसे होता है, Consonance word से होता है, तो उसके पहले हमनों क्या लगाते हैं, A लगाते हैं, THE, The is definite article, THE जो होता है, definite article होता है, used to explain a certain person or thing you mean और the जो होता है, wanna definite article होता है और यह किसको explain करता है किसी certain person या thinks को क्या करता है explain करता है, indeed mov घ्म चाइब करता है जो निश्चित होता है तो आएम्पल हम देखते हैं यहां पर टिय ऐए एलीफेंट ऑन एलीफेंट तो इसमें क्या है जो वार्ड है वो किस से स्टाट है वावल साउंड से स्टाट जैसे की देखिए ू क्या है वावल है तो इसलिए यहां भी क्या लगा ए लगा है you अंबरेला का यू क्या है? वावेल है, इसलिए यहाँ पे भी N लगा है आउल का O आउल जो है, उसका O क्या है? वावेल है, इसलिए यहाँ पे भी N लगा हुआ है एपल में A, वावेल है इसलिए इसके पहले N लगा हुआ है सन, सन जो है, यह क्या है? एक, सर्टें थेंक से यानि कि सर्टेंज यह चाहिए तो इसलिए यहाँ पर क्या लगाए दौ लगा है क्योंकि सं तो हमेशा होता है यहाँ निश्चित होता है कि सब सूरज हो हो निकलेगा occupied यहाँ पर दौ कर्योज हुछ ऊज़ सर्ट लगता है यह क्या है गीता गीता एक बुक है बुक का नेम है तो यहाँ पे भी क्या लगा है दो लगा तो किसी निश्चित सॉर्टेन में सोता है निश्चित किसी निश्चित पर्शन या किसी निश्चित थिंक्स के लिए क्या लगता है दो लगता है जैसे कि इंडिया गेट तो यहा यहां पर क्या लगा है दो लगा है क्योंकि और्थ जो है वो क्या निश्चीत है तो इसलिए यहां पर दो लगा हुआ है आईगे यहां पर एक्सरसाइज रखते हैं आई यहां ख्खते हैं आई यहां जोलेफ, आश्ध्वेट, यहां एज्चीत मत्राय यहां गारलाय यहां यहां ख्खतते हैं diff अभा हैं जोले बसक्टार मत्राक अवर स्थेब्राइब भीगा दोवर्व्च इतन दोन जोन Suzanne An oven, an official, an orange, an accident, an action, the Bible Bible क्या है? ये भी आपको book का name है Bible निश्चीत है certain है इसलिए यहाँ पर दो लगा हुआ है An ant, an ankle, an uncle, an aunt, an onion, the moon Moon भी क्या है? certain things है इसलिए यहाँ पर दो लगा हुआ है यहाँ पर आपका देखिए activity दिया हुआ है fill in the blanks with a and an तो यहाँ पर a और an का यूज़ करके blank space को fill करना है तो यह आपका दिया है goat तो goat जो है वो किसे start है? consonant sound से start है तो इसके पहले हम लोग क्या लगा देंगे? A umbrella तो यह किसे start है? वोबे sound से start है इसलिए हम यहाँ पर क्या लगाएंगे? N लगा देंगे elephant यह भी वोबे sound से start है तो यहाँ पर हम लोग N लगा देंगे owl यह भी वोबे sound से start है तो यहाँ पर भी N लगा देंगे egg यहाँ पर भी N लगा देंगे orange वोबे sound से start है तो यहाँ पर N लगादेंगे Mango तो M जो है वो Consonant है तो यहाँ पर A लगाएंगे H जो है वो Consonant होता है तो यहाँ पर A लगादेंगे Engine तो Engine जो है वहाँ पर N लगादेंगे तो ऐसे ही आज आप लोग भी अपना 혹文 Komplete करेंगे और समझेंगे कि article 2 का यूज n का यूज और a का यूज कहाँ पर होता है यह आज का आपका homework है तो आप लोग इसको rate भी करेंगे बुक को और complete भी करेंगे आज का आपका class यही पर over होता है Thank you